फर्स्ट क्वेस्टन का थर्ड पार्ट 3x-y is equal to 3 and 9x-3y is equal to 9 इस दो एक्वेस्टन को सोल करना है जैसे पहले करते थे वैसे करेंगे देखी यहां हम क्या करते हैं फ्रोम एक्वेस्टन फर्स्ट मैं इस y को राइट साइड में ले जाऊंगा क्या हो जाएगा प्लस y हो जाएगा इदर क्या बचेगा आपका 3x और 3 को इदर लेफ्ट में आऊँ क्या होगा आपका 3x-3 या बैसे काम इसको यह लिख दें y is equal to 3x-3 मेरे खाल चे कोई दिकत नहीं होगी y is equal to 3x-3 अब इस value को रखें किसमें second equation में put the value of y in equation 2 2 में रखें देखें 9x-3 3y y के जाएं क्या रखें 3x-3 is equal to कितना आपका 9 9x-3 3 is a 9 यह भी 9x और minus minus plus 3 plus 9 हो जाएगा 3 3 is a 9 and is equal to 9 यहां देखेंगे 9x तो 9x cancel जाएगे तो तो क्या बचा फिर आपका 9 is equal to 9 which is 2 और इस तरे की जब position आज आती है तो इसका मतलब क्या है कि pair of linear equations के infinite solution होगे hence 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 pair of linear equations have इन्फाइनाइट मेने सोलुषुण। और वैसे भी अमें इसको 3.1 के साब से सोच के देखें, तो अगर आप में इसे वही A1 बाटा A2, A1 बाइ A2, B1 बाइ B2, and C1 बाइ C2 find out करें वही करने से मिलिंगें वैसे बतार आपको देखें, एसे करके देखें जाप इसको साइड में, करना नहीं वैसे बतार हो इसको, जैसे A1 बाइ A2 करेंगे तो क्या बनेगा? 3 by 9, 1 by 3, फिर अगर आप B1 by B2 करके देखेंगे, minus 1 and minus 3 है, minus 1 and minus 3 है आप क्या बनेगा? 1 by 3, फिर अगर आप C1 बटा C2 करेंगे, तो 3 by 9, यह भी आपका क्या है? 1 by 3, यह वाक है यहांसे, A1 by A2 is equal to B1 by B2 is equal to C1 by C2, और इस तरह का दो केस होता था, होता था, तो हम यह कहते थे, कि आपके line जो क्या होंगी, कोइंसिडेंट होंगी, ग्राफ अगर ड्राव करेंगे तो, और कोइंसिडेंट होंगी, तो infinite many solution होंगे, आपको यह बताना नहीं है, क्योंकि दोनों equal आगे हमने put करके देखा, शिदा यहां से लिख देंगे, which is 2, hence pair of linear equations have infinite many solution, और यह first question का third part complete है यही पे,